ChalChitra Abhiyaan की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
उन लोगों ने जो है अपने कुछ पिट्ठुओं को अलग-अलग संगठनों के नाम पर खड़ा करके इस देश के अंदर माहौल ख़राब कर दिया। अब लोग इतने जागरूक और सजग हो चुके हैं कि बार-बार जो है इनकी इन चालों में, इनकी इन गलत नीति में फंसने वाले नहीं हैं।
ये अपने स्वार्थ के लिए हिंदू मुस्लिम का मुद्दा उठाते हैं और अपना उल्लू सीधा करते हैं, लेकिन बहुत हो लिया, कब तक इन पर लोग विश्वास करेंगे।
हिंदू हो या मुस्लिम, इन्हें आवश्यकता है शिक्षा की, इन्हें आवश्यकता है खेलकूद की, इन्हें आवश्यकता है नौकरियों की।
मणिपुर की बात और मेवात की बात, इनके पास सुरक्षा है ही कहाँ? अगर सुरक्षा होती तो ये कांड कैसे होते, क्यों होते?
नमस्कार साथियों, CCA में आप सभी का स्वागत है। हम अभी जिला shamli के गांव Jagannapur में हैं। आप सभी जानते होंगे लगभग पिछले कई महीन- महीनों से देश में लगातार ध- सांप्रदायिक हिंसा और जातीय हिंसाएं हो रही है। तो हम अभी यहाँ पे गांव के कुछ लोगों से बात करते हैं और जानते हैं ये चीज़ें, घटनाएं इस तरीके से क्यों हो रही है और इसके पीछे क्या कारण नज़र आ रहा है और आ, इन लोगों का क्या कहना है। जी नमस्कार जी।
जी जी नमस्कार जी।
आपका नाम?
मेरा नाम एडवोकेट ब्रह्मपाल गुर्जर।
अच्छा, अ, अभी जैसे देखा जाए पिछले तीन महीने से लगातार मणिपुर, मणिपुर में भी हिंसाएं हो रही है और अभी हाल ही में, में haryana के nuh मेवात में भी काफ़ी हिंसा है, तो आपको क्या लगता है क्यों ये चीज़ें हो रही है लगातार?
ये सारी चीज़ें जो है प्रायोजित चीज़ें हैं। इन चीज़ों के पीछे इस देश के एक विशेष वर्ग का हाथ है जो चाहता है इस देश के अंदर देश के नागरिकों के लिए कुछ अच्छा काम किए बिना ही लोगों को गुस्से में लाकर उनको भड़का के उनसे अपने समर्थन में वोट ले लिया जाए और उनके ऊपर शासन करते रहें। इसके पीछे ये मूल कारण है। और बहुत से संगठन इस देश के अंदर इस तरीके से काम करते हैं जो इस देश का भाईचारा ख़त्म करने के लिए काम करते हैं। यहाँ की जनता ये समझकर उन लोगों को वोट देती है कि ये लोग हमारे लिए शिक्षा की, स्वास्थ्य की, सड़क की, बिजली की, पानी की, हर चीज़ की व्यवस्था करेंगे। वो लोग इन व्यवस्थाओं को करने में तो रहते हैं असफल, क्योंकि ना तो उनके पास अनुभव है इस चीज़ का, ना उनके पास ईमानदार सोच है, ना वो लोग कुछ करना चाहते, बल्कि इस देश को जो है बेचकर कुछ लोगों के हाथों में उस संपत्ति को उन लोगों ने देने का प्रयास किया है। इन चीज़ों पर लोग कोई रिएक्ट ना करें, कोई सवाल ना पूछें, इसलिए लोगों को गुमराह करने के लिए तरह-तरह के षड्यंत्र इस देश के अंदर रचे जाते हैं। कभी जातीय हिंसा लोगों के बीच में कराई जाती है, और ये कोई आज की नई घटना नहीं है। जब भी चुनाव आता है तभी खास तौर पर जो पार्टियां सत्ता में बैठी हैं वो पार्टियां धार्मिक उन्माद के आधार पर लोगों को इस तरीके से गुस्सा दिलाते हैं कि हर बात भूलकर लोग एक दूसरे के खून के प्यासे हो जाते हैं। तो ये सरकार के द्वारा सुनियोजित तरीके से अपनी विफलताओं को छुपाने के लिए इस तरीके के दंगे कराए जाते। उन लोगों ने जो है अपने कुछ पिट्ठुओं को अलग-अलग संगठनों के नाम पर खड़ा करके इस देश के अंदर माहौल ख़राब कर दिया। अब लोग इतने जागरूक और सजग हो चुके हैं कि बार-बार जो है इनकी इन चालों में, इनकी इन गलत नीति में फंसने वाले नहीं हैं। अब जो निर्णय होगा वो बिल्कुल साफ सुथरा होगा, भाईचारे के आधार पर होगा। हम जहाँ रह रहे हैं इस माहौल में, पश्चिमी उत्तर प्रदेश के अंदर, यहाँ मुस्लिम की आबादी जो है हिंदू से कम नहीं है। एक अर्थों में अगर कहा जाए तो शायद इसको मुस्लिम बाहुल्य भी कह सकते हैं हम। और हमारे पारिवारिक रिश्ते, हर तरीके के संबंध मुसलमानों के साथ हैं, मुसलमानों में उठना बैठना है। जहाँ हमें ज़रूरत है हमारी मदद करते हैं मुसलमान भाई, जहाँ मुसलमान को हमारी ज़रूरत है हम उनकी मदद करते हैं। यहाँ कभी कोई इस तरीके की घटना नहीं घटती। जब भी कोई होता है तो कोई विशेष संगठन सरकार की सह पर इस तरीके की घटना को खड़ी करती है। उसको कभी जाट मुस्लिम का नाम दे दिया जाता है, कभी उसको जो है गुज्जर मुस्लिम का नाम दे दिया जाता है, कभी बनिया ब्राह्मण का नाम दे दिया जाता है। तो सरकार क्या कर रही है? व्यवस्था बनाना तो सरकार का काम है ना।
अच्छा, ये सम्राट मिहिर भोज का आप थोड़ा सा बता दीजिए, क्यों ये गौरव यात्रा भी निकली थी, उसमें बहुत सारे जो सहारनपुर में जो गौरव
सहारनपुर में।
जी जी
यात्रा निकली तो बहुत सारे गुजर जो लोग गए थे उन पर भी एफ आई आर दर्ज की गई, ना कि उन्होंने कोई अवैध चीज़ें निकाली, लेकिन ये एफ आई आर दर्ज करके क्या चीज़ें साबित करना चाह रहे हैं?
जी।
बहुत सारे लड़कों को एफ आई आर दर्ज की गई।
भाई डराने की नीति है ना सरकार की। सरकार ये चाहती है कि एफ आई आर से लोग डरेंगे, लेकिन एफ आई आर से तब तक डरता है आदमी जब तक वो गलत करता है। जब आदमी गलत नहीं करता है तो उसे फिर एफ आई आर का कोई डर नहीं होता। एफ आई आर इस देश के नागरिकों के लिए तो होती है कि शांति और सुरक्षा व्यवस्था बनी रहे। जब सरकार शांति और सुरक्षा व्यवस्था बनाने में विफल है, और विफल ही नहीं है बल्कि शांति और सुरक्षा व्यवस्था को ध्वस्त करने में जुटी है, तो इस देश की जनता का कर्तव्य बनता है कि वो ऐसी सरकार को एक तरफ हटा दे, किनारे करता है उसको। बचपन से लेकर आज तक हम किताबों में सम्राट मिहिर भोज के बारे में पढ़ते आए, उसको गुजर लिखा गया है।
जी। हम्म,
भारत सरकार को बताना चाहिए, इतिहास विभाग को, संस्कृति विभाग को, कि वो आज तक सम्राट मिहिर भोज को गुजर मानते आए हैं या नहीं मानते आए हैं, या उन्हें घोषणा करनी चाहिए सार्वजनिक रूप से। इसके पीछे भी यही माइंड काम करता है कि किस तरीके से टकराव पैदा किया जाए। भाई राजपूत को लड़ाओ, जाट को लड़ाओ, मुस्लिम को लड़ाओ, जहाँ जो भी लड़ाने से इन लोगों को जब ध्रुवीकरण होता है तो बीजेपी को उसका लाभ मिलता है। तो इसलिए बीजेपी ध्रुवीकरण की राजनीति करती है। और उस ध्रुवीकरण के लिए देखो ताज्जुब की बात है, वो जो उसका वोटर है ना हिंदू, वो उसकी ही बलि चढ़वाती है। हिंदू की जब बलि चढ़ती है तभी तो हिंदू का खून खोलता है।
और जांच कौन करता है? जांच सरकार की एजेंसियां करती हैं। सरकार की एजेंसियों का क्या हाल है वो आपको पता है, पूरे देश को पता है। वो कठपुतली से भी कहीं निचले दर्जे के रूप में काम करती है।
लेकिन लगातार देखा जाए सोशल मीडिया पे बहुत सारे बजरंग दल के कार्यकर्ता और जो है वो कह रहे हैं कि भाई जाट साथ आइए, अपना धर्म को बचाइए, इस जाट गुजर को साथ में लड़ाई में आना चाहिए, तो इसको कितना आप सही मानते हैं?
अगर बजरंग दल या गो रक्षा दल वो अपने आप को ये मानते हैं कि हम हिंदू के रक्षक हैं, तो रक्षा करना उनका काम है ना। हमको जो है खेती करने दीजिए, नौकरी करने दीजिए, जो काम हमारा है वो करने दीजिए। बजरंग दल ने कर देनी चाहिए लोगों की सुरक्षा। जाट के, गुजर के, राजपूत के, यादव के या इस देश के कुम्हार के, गडरिया के, उनके जुम्मे है क्या लोगों के सर काटना? या बजरंग दल को सरकार ने नियुक्त रखा है कि सुरक्षा करने के लिए? वो बताऊंगा हिंदुओं को हिंदू खतरे में है या नहीं है। इस देश का गृह मंत्री बतावे इस चीज़ के लिए घोषणा करे कि इस देश का हिंदू खतरे में है या सुरक्षित है। अगर इस देश के गृह मंत्री, प्रधानमंत्री या प्रदेश के मुख्यमंत्री के मुताबिक इस देश का हिंदू खतरे में है तो उन लोगों को इस्तीफा दे देना चाहिए। अगर वो ये कहते हैं कि नहीं इस देश का हिंदू मुस्लिम सभी नागरिक सुरक्षित है, तो उन्हें उनकी जबान पर ताला लगा देना चाहिए बजरंग दल वगैरह की। रही जाट गुजर की बात, मैं जाट समाज को सैल्यूट करता हूँ, उसको धन्यवाद देता हूँ कि वो इस देश के लिए जो है अपनी कुर्बानियाँ देने के लिए तैयार है, भाईचारा बनाने के लिए तैयार है। जाट को तो बदनाम करने की साजिश है। अगर जाट इन लोगों की बातें में आ जाए तो आज गृह युद्ध की स्थिति में खड़ा है ये देश। इस देश का हर आदमी हथियार उठाने पर मजबूर होगा। तो मैं तो जाट समाज का बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ, उसका एहसान है मेरे ऊपर भी और उस पूरे देश के ऊपर कि उन्हें किसान की लड़ाई लड़ी, उन लोगों ने पहलवानों की लड़ाई लड़ी। हर समय वो देश को बचाने के लिए तत्पर हैं। उनके साथ इस देश का हर समाज खड़ा है, कुछ मुट्ठी भर लोगों को छोड़ के। ये ना समझे कि जाट अकेला इस काम के लिए तैयार है। हम इस देश का भाईचारा बनाने के लिए, अपना खून बहाने के लिए तैयार हैं। हम देश के अंदर जो नाजायज लोग, मुट्ठी भर लोग देश के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, हम बिल्कुल नहीं करने देंगे, चाहे उसके लिए हमें अपनी कुर्बानियां देनी पड़े।
जी, आपका नाम?
मास्टर कालूराम।
अच्छा कालू राम जी, जो देश में जो चीज़ें हो रही है लगातार, आप चाहे देख लीजिए मणिपुर को देख लीजिए, nuh को देख लीजिए, और अभी बरेली में भी दंगा होते होते बचा, तो क्यों ये चीज़ें इलेक्शन से पहले निकल के आ रही है? किन मुद्दों पर बात होनी चाहिए और किन मुद्दों पर हमने अटका दिया है?
यहाँ जो है भाई शासन की जो व्यवस्था है वो गलत है। शासन ही ऐसे काम करा रहा है। आपस में हम कोई लड़ना नहीं चाहते।
ये अपने स्वार्थ के लिए हिंदू मुस्लिम का मुद्दा उठाते हैं और अपना उल्लू सीधा करते हैं, लेकिन बहुत हो लिया, कब तक इन पर लोग विश्वास करेंगे। अब आगे लोग इनके विश्वास में आने वाले नहीं हैं और इनको आने वाले चौबीस के चुनाव में अच्छी तरह सबक सिखा देंगे।
जी, आपका नाम?
मेरा नाम <coughs> राधेश्याम गोयल एडवोकेट।
अच्छा एडवोकेट साहब, जो अभी आपको पता होगा nuh में जो है घर तोड़े जा रहे हैं, अवैध बुलडोजर चला रहा है, आप एक वकील होने के नाते बताइए कि क्यों ये चीज़ें हो रही है, क्योंकि वहाँ के लोगों का कहना है कि तोड़ने से पहले हमें नोटिस भी नहीं दिया गया है, तो आप इस कार्रवाई को कितना सही मानते हैं बुलडोजर वाली?
ये कार्रवाई सरासर गलत है और सही मायनों में सरकार की नीयत में खोट है। और जो प्रदेश सरकार कोई से भी प्रदेश हो, अगर वो फेलियर हो जाती है, झगड़े कराने में नाकामयाब रहती है, झगड़े रोकने में, तो उसे इस्तीफा दे देना चाहिए और ये कानून है, वहाँ राष्ट्रपति शासन लागू हो जाना चाहिए। मतलब एक गंदा नाच सरकारों के द्वारा हमें परोसा गया है और जो कि बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। जब तक शिक्षित और सज्जन व्यक्तियों के हाथों में सरकार नहीं आएगी तब तक इस देश का भला होने वाला नहीं है। जो भूमाफिया या ये कह लो मनी माइंड लोग या व्यापारी लोग जब तक सरकार में आतंकवादी की स्थिति में रहेंगे तब तक कोई कामयाबी होने वाली नहीं है। और सही मायनों में न्यायपालिका और पुलिस प्रशासन भी बेहद कासिर हो चुके हैं आज अपनी ड्यूटी बजा चलाने में।
सरकार दावे करती है कि हमारी लॉ एंड ऑर्डर सबसे अच्छा है, लेकिन एक तरफ देखा जाए कोर्ट में और पुलिस के कस्टडी में लोगों को मार दिया जाता है, चाहे वो माफिया हो, तो सज़ा देना का काम कानून, लेकिन ये चीज़ें क्यों निकल के आ रही हैं चीज़ें?
ये उन कलकारी है, जुडिशरी सिस्टम भी रिमोट हो चुका सरकार के और पुलिस प्रशासन तो पहले से ही है।
अभी जैसे धीरे धीरे चुनाव नज़दीक आ रहे हैं तो हिंदू राष्ट्र की मांग जो है लगातार बढ़ती जा रही है, तो क्या हिंदू राष्ट्र जब बनेगा तब देश का विकास होगा या जो बाबा साहब ने जो संविधान बनाया था उसके से विकास नहीं होगा?
हिंदू राष्ट्र कह देना अपने आप में एक बेईमाना है, क्योंकि ये देश जो है समन्वयता का देश है।
जी।
यहाँ छत्तीस कौम, छत्तीस जाति, छत्तीस धर्म जितने भी है, सबको समानता का अधिकार है। और बात करते हैं ये लोग हिंदू मुस्लिम की, मैं आपको आगाह करता हूँ इस चैनल के माध्यम से, उन्नीस सौ पचानवे में जब जिला मुजफ्फरनगर होता था, हमारे चारों एमपी एमएलसी मोमडन हुआ करते थे। आज मुस्लिम प्रतिशतता बढ़ने के बावजूद, दो दो जिले बनने के बावजूद कितने मुस्लिम नेता हैं।
हम्म, हम्म,
ये एक हरेसमेंट ही तो है। तो हमारी आंखों पर हिंदू मुस्लिम का चश्मा नहीं है, लेकिन कुछ लोग अपना राजनीतिक लाभ उठाने के लिए <laughs> ऐसी स्थिति पैदा करते हैं। रही बात हिंदू हो या मुस्लिम, इन्हें आवश्यकता है शिक्षा की, इन्हें आवश्यकता है खेलकूद की, इन्हें आवश्यकता है नौकरियों की। उन सब से दिशाहीन करने के लिए इस तरह की बातें पैदा कर देते हैं, जो कि देश के लिए दुर्भाग्यपूर्ण है।
राम कुमार जी, अभी जिस तरीके से देश में घटनाएं चल रही है, चाहे आप मणिपुर की देख लीजिए, haryana की देख लीजिए, और तो ये क्यों ये चीज़ें अभी निकल के आ रहे हैं? क्योंकि आदमी देश में भी देख सकते हैं कि बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा है, महंगाई आसमान छू रहा है, पेट्रोल डीजल के दाम भी आप देख सकते हो, तो ये क्यों हो रहा है?
ये तो सरकार की व्यवस्था है, महंगाई सस्ताई ये देख रहे या नहीं देख रहे, क्या किसान परेशान है या नहीं है, वे देख ही नहीं रहे परेशान है क्या है क्या नहीं है। जैसे मेरे मिल चीनी है, पेमेंट नहीं हो रहा तो परेशान है किसान। अब शादियों से परेशान है, बच्चों से की फीस देने के ना के परेशान है, हर जो और चीज़ है परेशानी परेशानी है। मणिपुर की बात और मेवात की बात, इनके पास सुरक्षा है ही कहाँ? अगर सुरक्षा होती तो ये कांड कैसे होते, क्यों होते? रही ये सीमा हैदर है जो उनसी पाकिस्तान से है कि यहाँ से नेपाल आई है, नेपाल से इंडिया में आई, भारत में आई, तो इनकी सुरक्षा कहाँ गई? इनकी सुरक्षा कहाँ गई? अगर बाहर से जा क्या पूछा जाए सुरक्षा कैसे हो, सुरक्षा तो अपने आप से पूछना चाहिए। सीमा हैदर जो वहाँ से आकर भारत में आकर और सारा अपना घर बसा लिया, तो वो कैसे सीमा पार कर आई, कैसे आई, ये सोचे इस बात ने। हम क्या सोचे,
ऐसे तो ऐसे तो कोई भी बाहर से आके भारत में घुस सकता है।
घुस सकता है ऐसे जैसे ये दंगा हो रहा मणिपुर में हो रहा, मेवात में हो रहा, तो ये जाने इस बात ने, या मेरी सुरक्षा है सरकार की सुरक्षा है,
लेकिन बताया गया रिकॉर्ड है कि मेवात में आज तक दंगा नहीं हुआ था, लेकिन इस बार ऐसा दंगा करा दिया, तो वीडियो वायरल की गई कि हम आ रहे हैं इस इन चीज़ों से उकसाया गया एक तरीके से।
वो भी काम नहीं गई है सरकार का ही। और यहाँ तो हमारे बाकी तो चले नहीं गए, वहाँ से जाकर पत्थर पथराव तो कराया ही नहीं, लट तो बजाया ही नहीं। वह तो उस, उस चीज़ ने वे जानेगी, सरकार जानेगी, वह जांच करो इस चीज़ की, कौन है अपराधी, उस अपराधी को दंड दिया जा। जो मणिपुर में कराया वो उसको भी दो और उसको भी दो।
सुमित भाई, देश में जिस तरह की घटनाएं हो रही है और एक तरफ नौजवान जो है रोजगार की तलाश में फिर रहा है और उससे मुद्दे से भटका के इन चीज़ों में ध्यान भटकाया जा रहा है, ये चीज़ें क्यों हो रही है?
दरअसल ये माइंड मैनिपुलेशन गेम है गवर्नमेंट का। दरअसल इसे मनोविज्ञान की भाषा में माइंड मैनिपुलेशन कहते हैं। मतलब गवर्नमेंट किस तरीके से अपना वोट बैंक बना सकती है और किस तरीके से वो जीत सकती है, इस तरह के वो एजेंडा तैयार करती है। जैसे दंगे करवाना या फिर कोई भी मूलतः जैसे हिंदू मुस्लिम के नाम पे दंगे हुए हो या फिर सांप्रदायिक दंगे हुए हो, तो इसके पीछे गवर्नमेंट की स्ट्रेटेजी रहती है एक माइंड मैनिपुलेट करने की, पूरे यूथ की, पूरे इंडिया की। तो उसके पीछे इनका ये रहता है कि माइंड मैनिपुलेशन किया और अपने पाले में, मतलब इनके पाले में फिर सत्ता आ जाती है। तो कहीं ना कहीं ये जो पूरी व्यवस्था है माइंड मैनिपुलेशन कर रही है। जैसे रोज़गार के मुद्दे से हटना या फिर जो वास्तविक स्थितियां है देश की उनको फेस ना करके कोई भी इस तरह की चीज़ की, तो माइंड मैनिपुलेट हो गया वहाँ पे।
अच्छा, ये चीज़ें आप कितनी सही मानते हैं कि अगर छोटा सा कहीं भी दंगा हो जाए तो उसमें आह्वान किए जाते हैं कि भाई सब हिंदू एक हो जाओ, यो क्योंकि इसमें जब nuh में जो हिंसा हुई उसमें सोशल मीडिया पर काफ़ी ट्रेंड चला कि भाई सब हिंदू को एक होना होगा, सबको साथ आना होगा, अपने धर्म को बचाना है। क्या धर्म को बचाने के लिए कुछ ही लोग
एक्चुअली सर देखिए, मेरे अगर मेरे हिसाब से धर्म का मतलब देखा जाए, धार्यति धर्मः, यानी जिसे धारण किया जा सके, जो धारण करने योग्य हो वो धर्म है।
आह्वान करेंगे या फिर सभी को साथ में?
और आज अगर कोई व्यक्ति ये कहे कि भाई हिंदू खतरे में है, आज ये आह्वान करते हैं, हम ये छोटे से लेकर के बड़े बड़े संगठन तक बुलाते हैं कि भाई आप आइए, हिंदू खतरे में है, उसको सेव करना है, तो कहीं ना कहीं ये एक नपुंसक मानसिकता ही मैं इसे कहूँगा कि हम साइकोलॉजिकली बहुत सारे डिसऑर्डर हमें पनप चुके हैं, हमें मतलब हम मानसिक रोगी हो चुके हैं, इसे साइकोपैथ कहा जाना चाहिए। और रही बात धर्म की रक्षा करने की किसी को ज़रूरत नहीं है। ये कहते हैं कि भाई भगवान की रक्षा करेंगे, मंदिरों की रक्षा करेंगे, नहीं, वो तो यकीन मानिए आप, ईश्वर की किसी को रक्षा करने की ज़रूरत नहीं है, धर्म की रक्षा करने की ज़रूरत नहीं है, धर्म स्वयं में रक्षित है। तो और जो धारण करने योग्य है वो धर्म है, और जो धारण कर चुका है, अब सीधी सी बात है, दंगे हो रहे हैं, वे कह रहे हैं कि चलिए आइए, उन्होंने धारण क्या किया, दंगे, और उससे में केवल और केवल अपना राजनीतिक उल्लू सीधा करते हैं। जी।
हम अभी जिला shamli के जगनपुर गांव में थे। यहाँ में यहाँ पे हमने देश में हो रही घटनाओं को लेकर यहाँ के गांव के लोगों से बात की। गांव के लोगों का कहना है हमारे जो मुद्दे हैं, जो हमारे मुद्दे हैं, उन मुद्दों से हमको भटकाया जा रहा है और देश में हमेशा अमन और भाईचारा रहना चाहिए। जुड़े रहे CCA यूपी से खबरें आप तक आती रहेगी। धन्यवाद।
बक्सा भरता है फुल या कागज फुल भर के बढ़ना पड़ो। अगर नहीं यह बात क्या करे तुम तो उठाओ।